Hello, this is WALEED RAUF। जैसा कि आप सब जानते हैं कि वर्ल्ड कप के आखिरी मैचेस चल रहे हैं और बात की जाए ग्रुप वन की तो इंग्लैंड तो समझो क्वालिफाई हो ही चुका है। ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका का चल रहा है क्लैश। अगर साउथ अफ्रीका ने अच्छे मार्जिन से हरा दिया इंग्लैंड को तो साउथ अफ्रीका भी इन हो जाएगा। रही बात ग्रुप टू की, इंडिया, पाकिस्तान, न्यूजीलैंड, अफगानिस्तान, तो इसमें एक मैच है जो पूरे ग्रुप को इसको कह सकते हैं ना फैसला रख के बैठा है, वो है अफगानिस्तान वर्सेस न्यूजीलैंड, जिसको कह सकते हैं दो सौ करोड़ बंदे ने उस मैच को, जिसको कह सकते हैं ना नॉन स्टॉप बगैर हिले हिलाए उस टीवी के सामने नजरें होंगी और उस मैच को देख रहे होंगे। बात करते हैं अफगानिस्तान वर्सेस इंडिया के मैच की जो पिछले दिनों हुआ, क्या जबरदस्त परफॉर्मेंस दी है इंडिया ने, क्या जबरदस्त कमबैक किया, इसी की उम्मीद थी उनकी टीम से और वही हुआ। रोहित शर्मा को दोबारा से ओपनर भेजा जो पिछले मैच में गलती की थी। रोहित शर्मा ने बताया कि वो कितना अच्छा ओपनर है, उसने पावर हिटिंग शो की। अफगानिस्तान की बॉलिंग आप ये मत समझे कि बच्चा बॉलिंग है, अफगानिस्तान की बॉलिंग बहुत खतरनाक है। चलो मानते हैं मुबी-, मुजीबुर रहमान नहीं थे, वो अनफिट हो गए हुए थे, लेकिन फिर भी राशिद खान तो थे। राशिद खान को इतना जबरदस्त खेला तो जब मजा आ गया। नबी ने एक ओवर किया, नबी को चाहिए था कि तीन ओवर करवाता, क्या हो गया, इतना एक्सपीरियंस बॉलर उसको भी चाहिए था तीन ओवर करवा लेता, क्या पता इंडिया एक सौ नब्बे ही करता, दो सौ ग्यारह ना होता। लेकिन बात की जाए इंडिया की परफॉर्मेंस की, Ashwin आया टीम के अंदर, हमने देखा Ashwin ने कितनी जबरदस्त बॉलिंग की। अब ये सवाल उठता है कि Ashwin को इतना देर से क्यों लाए, आप एक यंगस्टर को लेकर आ गए वरुण चक्रवर्ती को, और उसने आपको दो मैचेस हरवाने में बहुत, जिसको कह सकते हैं ना, बड़ा किरदार अदा किया है। और यही Ashwin आया, दो विकेटें ली, चौदह रन दिए सिर्फ, क्या जबरदस्त बॉलिंग की। इससे पता चलता है कि ये जो कहते हैं ना, ये पिचेस है ना, ये एक्सपीरियंस बॉलर को मा-, मांगती है, उनको पता है कहाँ बॉलिंग करनी होती है। तो ओवरऑल इंडिया लगी कि इंडिया खेल रही थी, बहुत मजा आया देख के। ऐसे इंडिया को खेलना अगले दो मैचेस नमीबिया और स्कॉटलैंड से जीतने छप्पन रन के मार्जिन से, और अगर चेस कर रहे होंगे तो तेरह ओवर्स में चेस करना, तभी इंडिया का चांस होगा रन रेट, रन रेट को अच्छा करने का अफगानिस्तान से। अब बात कर लेते हैं अगला जो मैच है इंडिया का, आज जो मैच होने जा रहा है इंडिया का है उसके साथ स्कॉटलैंड के साथ मैच है और उसके न्यूजीलैंड का मैच है नमीबिया के साथ। अब नमीबिया जो ऐसी टीम है वो भी अपसेट कर सकती है। पिछले मैच में देखा न्यूजीलैंड स्कॉटलैंड के साथ एंड में आके मुश्किल आ गई थी, वो तो सिर्फ न्यूजीलैंड की फील्डिंग अच्छी थी इस वजह से वो सोलह रन से बच गए, लेकिन अगर फील्डिंग इनकी अच्छी ना होती, कोई दूसरी टीम होती तो न्यूजीलैंड ने हार जाना था। बड़ा जबरदस्त फाइट बैक किया था स्कॉटलैंड ने। नमीबिया भी कोई जिसको कह सकते हैं बुरी टीम नहीं, अच्छी टीम है, और अगर नमीबिया ने कल स्को-, न्यूजीलैंड को हरा दिया तो समझो इंडिया वालों की तो मौजें होके रहेगी। डेविड वीसे इम्पैक्ट रोल प्ले करेगा, बहुत जबरदस्त खिलाड़ी है वो, साउथ अफ्रीकन बैट्समैन है, ऑलराउंडर। उसके बाद बात कर लेते हैं इंडिया का मैच है स्कॉटलैंड के साथ। सिंपल सा मैच है, स्कॉटलैंड वैसे ही जिसको कह सकते हैं डाउन हुई हुई है, उनको कुछ नहीं पता, उनको जाके आपने क्या करना है, आपने फिर से टॉस जिसको कहते हैं पहले batting ही करनी है, दो सौ रन का फिर स्कोर देना है और उनको कोशिश करनी है एक सौ चालीस, एक सौ तीस पे आउट करके रन रेट को अच्छा करें और आगे जाएं। अब बात कर लेते हैं मेरे फेवरेट प्लेयर विराट कोहली की। कोहली पिछले मैच में बारी नहीं आई यार, मैं चाहता हूँ कोहली की बारी देखना। इस बार कुछ भी हो जाए कोहली को चाहिए कि वन डाउन आ जाए, बेशक आखिरी दो ओवर क्यों ना रह गए कोहली आए, क्योंकि मैं चाहता हूँ कोहली को देखना, बड़ा मजा आता है कोहली को batting करते देखते हुए। जो मेन चीज़ है वो टूर्नामेंट की यही है कि हर कोई चाहता है कि ये टूर्नामेंट का जो ये वाला ग्रुप है ना, इसमें से दो अच्छी टीमें जाएं, मजा आए। अब तीनों टीमों के पास चांस है, अफगानिस्तान के पास भी चांस है, न्यूजीलैंड के पास भी चांस है, इंडिया के पास भी चांस है, आउटसाइड चांस है, लेकिन चांस है। तो पूरी उम्मीद करते हैं इन तीनों में से जो अच्छा परफॉर्म करेगी वो ही क्वालिफाई करे और आगे जाके खेले। ज़्यादातर चांसेस है न्यूजीलैंड के, लेकिन कुछ भी हो सकता है। वर्ल्ड कप में हमेशा एक बड़ा अपसेट होता है और अभी तक एक अपसेट नहीं हुआ, और मुझे लग रहा है कि अफगानिस्तान न्यूजीलैंड को हरा देगी और वो अपसेट हो जाएगा और इंडिया के चांसेस हो जाएंगे सेमीफाइनल में क्वालिफाई करने के। और ये मैं बात अभी कर रहा हूँ, अगर इंडिया क्वालिफाई कर गई तो भाई मैं बता रहा हूँ सेमीफाइनल में ही हार जाएगा। ये फाइनल में आ गई ना और पाकिस्तान भी फाइनल में हुआ तो बहुत मुश्किल होने वाली है हमें। या तो हम सेमीफाइनल ही हार जाएं, हम फाइनल में जाएं ही ना, और अगर हम फाइनल में चले गए तो हमारे सामने इंडिया ना आए। अगर इंडिया आ गई तो भाई बहुत टेंशन है, बहुत खतरनाक खेलेंगे ये लोग। और जो हमारी खुशी है ना अभी इंडिया से जीतने की, वो सारी ख़त्म होके रह जाएगी। मैं नहीं चाहता, क्योंकि फेवरेट हो जाते हैं जब आप ऐसे डाउन से राइज करें ना, आप नीचे से ऊपर आए तो आपकी टीम ज़्यादा खतरनाक होती है, और जो टीम जीतती हुई आ रही हो उसके लिए चांस ज़्यादा होता है कि वो एक मैच गलती से हार भी सकती है। तो ये बड़ी टेंशन है, लेकिन best of luck for Pakistan. हमें पूरी उम्मीद है इस बार वर्ल्ड कप पाकिस्तान में ही आएगा। बस यही है कि अगर इंडिया आ भी गई फाइनल में तो इंडिया को हरा दे इंशाल्लाह। देखते हैं क्या होता है, अगली वीडियो में फिर हाजिर होंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।